Hello and welcome back to my channel. और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pacifier के कुछ फैक्ट्स और myths के बारे में। Pacifier के कुछ myths है और वो myths कितना सही है आज इस वीडियो में हम वही जानेंगे। Babies have a strong sucking reflex and a pacifier takes care of this. But कोई भी चीज़ आपको अनलिमिटेड यूज़ नहीं करना चाहिए, चाहे वो आप किसी के लिए भी यूज़ कर रहे हो। बच्चों के लिए भी अगर आप कोई चीज़ यूज़ कर रहे हो तो वो आपको ज़रूर लिमिट में रह के ही यूज़ करना चाहिए। अब बच्चों के लिए pacifier यूज़ करना कितना सही है कितना नहीं, इसके ऊपर मैंने एक अलग वीडियो किया है। उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चाहे तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। बट आज इस वीडियो में हम बात करेंगे pacifier के कुछ फैक्ट्स और myths के बारे में। तो वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप लोग पूरा देखिएगा, आप लोगों को बहुत सारी नई जानकारी मिलने वाली है। और अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को भी SBSCRIBE कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो pacifier के बारे में सबसे पहला जो मिथ है वो ये है कि pacifier यूज़ करने से बच्चे का दांत खराब हो जाता है, और ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है। Pacifier यूज़ करने से बच्चे के दांतों को उतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचता है। बट हाँ, अगर आप pacifier के अंदर फ्रूट जूस या हनी डाल के दे रहे हो तो बच्चे को ओरल प्रॉब्लम हो सकता है, वरना जनरली pacifier यूज़ करने से बच्चे के दांतों को कोई नुकसान नहीं पहुँचता है। बट हाँ, यूजुअली बच्चों के लिए एक साल तक आप pacifier यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आप एक साल के बाद भी बच्चे के लिए pacifier यूज़ कर रहे हो तो बच्चे के दांतों में प्रॉब्लम आ सकता है। Pacifier को लेके दूसरा मिथ ये है कि बच्चों को pacifier का आदत लग जाता है, और ये बात कुछ हद तक सही भी है, क्योंकि अगर आप हर टाइम बच्चों के लिए pacifier यूज़ कर रहे हो, बच्चे के मुंह में अगर हर टाइम pacifier होगा तो बच्चों को तो आदत लगनी ही है। तो इसलिए अगर आप हर टाइम बच्चों के लिए pacifier यूज़ कर रहे हो तो बच्चे को आदत लग सकती है pacifier का। और ये सिर्फ pacifier के साथ ही नहीं, आप कोई भी चीज़ अगर बच्चों के लिए हर टाइम यूज़ कर रहे हो, अगर अनलिमिटेड कोई भी चीज़ आप अपने बच्चे के लिए यूज़ कर रहे हो तो उस चीज़ का ही आदत बच्चे को लग सकती है। तो इसीलिए अगर हर टाइम आपका बच्चा मुँह में pacifier डाल के बैठा हुआ होगा तो उसको आदत भी लग जाएगी pacifier का। तो इसीलिए मैंने पहले ही कहा है कि कोई भी चीज़ बच्चों के लिए लिमिट में रह के ही यूज़ करना चाहिए, अनलिमिटेड कोई भी चीज़ बच्चों के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए, वरना उस चीज़ का ही आदत बच्चों को लग सकती है। और अगर pacifier भी हर वक्त आपका बच्चा यूज़ करता रहेगा, हर वक्त अगर सक करता रहेगा तो बच्चे को pacifier की आदत लग सकती है और बाद में ये आदत छुड़ाना भी बहुत मुश्किल हो सकता है। Pacifier को लेके एक और मिथ ये है कि pacifier यूज़ करने से बच्चे को बोलने में प्रॉब्लम होती है, और ये बात भी सही नहीं है। अगर आप लिमिट में pacifier यूज़ कर रहे हो अपने बच्चे के लिए तो बच्चे को बोलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। ऐसा इसलिए बोला जाता है क्योंकि pacifier जब बच्चा यूज़ करता है तब बच्चे का टंग पोजीशन ऐसा रहता है जिस वजह से आप लोगों को लग सकता है कि बच्चे को बोलने में कोई प्रॉब्लम हो सकता है। या तो फिर जब बच्चा pacifier सक करता है तब बच्चे का फेस का पोजीशन ऐसा रहता है जिस वजह से ऐसा बोला जाता है कि बच्चे को बोलने में प्रॉब्लम हो सकता है, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप pacifier लिमिट में रह के यूज़ करेंगे तो आपके बच्चे को pacifier यूज़ करने से भी बोलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और ना ही फेस का कोई प्रॉब्लम होगा। बट हाँ, जैसा कि मैंने पहले ही कहा है, pacifier आपको लिमिट में यूज़ करना है। अगर आप हर टाइम बच्चे के लिए pacifier यूज़ करेंगे तो हो सकता है कि उसको ये प्रॉब्लम भी हो, वरना जनरली pacifier यूज़ करने से बच्चे को बोलने में कोई दिक्कत नहीं होती है। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि pacifier में हनी लगाने से या शुगर का पानी लगाने से वो ज़्यादा कामिंग इफेक्ट देता है बच्चों को, जो कि बिल्कुल भी सही बात नहीं है। अगर आप एक साल से पहले बच्चों को हनी दे रहे हो तो बच्चे को बॉटुलिज्म का प्रॉब्लम हो सकता है, या तो फिर अगर आप शुगर भी दे रहे हो तो बच्चे को oral decay, cavities, tooth decay ये सब कुछ हो सकता है। और वैसे भी बच्चों को एक साल से पहले हनी या शुगर कुछ भी नहीं देना चाहिए। एक pacifier का काम है बच्चों को शांत करना। जब बच्चा pacifier को सक करता है तब उसको शांति मिलता है, मतलब वो शांत हो जाता है बिल्कुल। उसके लिए अलग से आपको pacifier में हनी या शुगर का पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। pacifier का काम है बच्चे को शांत करना, जो कि वो बिना हनी या शुगर के ही करता है। अब pacifier के बारे में एक और मिथ ये है कि बच्चे को जन्म के बाद से ही pacifier देना चाहिए, जो कि बिल्कुल भी सही बात नहीं है और ना ही नेसेसरी है। जनरली आफ्टर सिक्स वीक आप अपने बच्चे को pacifier दे सकते हो, बट हाँ, अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तभी आप अपने बच्चे को pacifier दीजिए। ये नेसेसरी नहीं है कि आपको आपके बच्चे को pacifier देना ही है, या तो फिर उसके बच्चे को वो pacifier दे रहा है तो मुझे भी देना है, ऐसा भी नहीं है। अगर आपको ज़रूरत महसूस हो कि आपके बच्चे को pacifier की ज़रूरत है, वरना आपका बच्चा बिल्कुल भी काम नहीं हो रहा है, आप शांत नहीं कर पा रहे हो, तभी आप अपने बच्चे को pacifier दीजिए। वरना अगर आप अपने बच्चे को काम कर पा रहे हो, शांत कर पा रहे हो, तो pacifier की नेसेसिटी नहीं है। यहाँ पे अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने अपनी बेटी के लिए कभी भी pacifier यूज़ नहीं किया है। मैंने एक pacifier ख़रीदा था क्योंकि ऑब्वियसली आसपास के लोग बोलते हैं कि एक pacifier तो लगता है, तो मैंने भी एक pacifier लिया था। बट मुझे कभी भी अपनी बेटी के लिए pacifier की ज़रूरत महसूस नहीं हुई है, तो मैंने कभी भी अपनी बेटी के लिए pacifier यूज़ नहीं किया है। तो ये एक बहुत बड़ी मिथ है कि आपको pacifier यूज़ करना ही है, मतलब नेसेसरी है, ये भी एक बहुत बड़ी मिथ है। और आपको आफ्टर बर्थ ही बच्चे को pacifier दे देना है, ये भी एक बहुत बड़ी मिथ है। And last but not the least, जो pacifier के बारे में मिथ है वो ये है कि pacifier बच्चों के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। अब जैसा कि मैंने पहले ही कहा है, कोई भी चीज़ अगर आप बच्चे के लिए यूज़ कर रहे हो वो लिमिट में रह के ही यूज़ करना चाहिए। pacifier भी ऐसा ही है, अगर आप बच्चों के लिए pacifier यूज़ कर रहे हो तो ज़रूर लिमिट में रह के कीजिए, तो बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बच्चों के लिए बिल्कुल सेफ होगा। और बहुत लोगों को ऐसा भी लगता है कि pacifier यूज़ करने से बच्चों को चोकिंग हैजर्ड हो सकता है, जो कि सही बात नहीं है। बट हाँ, आपको pacifier सिंपल चूज़ करना है। अगर आप बहुत डेकोरेटिंग वाला pacifier यूज़ करेंगे अपने बच्चे के लिए, जो कि बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है, बट वो बच्चों के लिए सेफ नहीं है, क्योंकि उसमें जो भी डेकोरेटिंग पार्ट्स लगा हुआ होता है उससे बच्चों को प्रॉब्लम हो सकता है।
वरना अगर आप अपने बच्चे के लिए सिंपल pacifier यूज़ करेंगे तो बच्चे को चोकिंग प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगा। और बच्चों के लिए कितना सेफ है pacifier कितना नहीं, उसके लिए आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं। I am sure कि ये वीडियो देखने के बाद ये जो कंफ्यूजन है वो पूरा क्लियर हो जाएगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। ये थी कुछ myths एंड फैक्ट्स pacifier के बारे में। I am sure कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को SBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक पहुंचाइएगा। Thank you for watching.